आज हम बनाएंगे सूजी से बनी हुई बहुत ही स्वादिष्ट, सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली रस भरी की रेसिपी। इस रेसिपी को रस बोरा या फिर रस भरी कहते हैं। सूजी से बनाई है और ये चाशनी से भरी हुई एकदम सॉफ्ट होती है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे, कढ़ाई या फिर पैन, क्योंकि हम चाशनी बनाएंगे तो इसके लिए एक cup चीनी में डालेंगे एक cup पानी और इसकी चाशनी बना के तैयार करेंगे। चीनी के घुल जाने तक हम इसे पकाएंगे और इस तरह से स्पैचुला से चलाते रहने से चीनी बहुत जल्दी पानी में घुल जाएगी। तो यहाँ पे ये देखिए चीनी अच्छे से घुल चुकी है। तो अब हम इसे तीन से चार मिनट तक और पका लेंगे, जिससे कि ये चाशनी चिपचिपी हो जाएगी। तो यहाँ पे बस हमें चिपचिपी चाशनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी या फिर एक तार वाली नहीं चाहिए। तो अब यहाँ पे ये चाशनी पक के तैयार हो चुकी है। पाँच मिनट में ये चाशनी पक के तैयार हो चुकी है। पतली चाशनी चाहिए ताकि ये मिठाई के अंदर तक अच्छे से सोख हो जाए। अब यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून घी। घी में ऐड करेंगे आधा cup सूजी। यहाँ पे मैंने बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप इसे मिक्सी के जार में एक बार पीस लें और इसके बाद उसे बारीक कर लें। बारीक सूजी को घी में मिक्स करते हुए हम भुनेंगे। तीन से चार मिनट तक हमने यहाँ पे सूजी को भून लिया है। ये देखिए सूजी भून चुकी है यहाँ पे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। एक cup दूध ऐड करेंगे और इस समय गैस का फ्लेम लो कर लेंगे। लो फ्लेम पर हम इसे मिक्स करेंगे। तब तक मिक्स करेंगे जब तक सूजी में सारा दूध अच्छे से सोख ना हो जाए और इसके बाद हम इसे लगातार चलाते हुए मिक्स करते हुए भूनते रहेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए सारा दूध अच्छे से सोख हो गया है। अब ये गाढ़ा होने लगा है। अब हम इसे इसी तरह से लगातार चलाते हुए इसके डो बन जाने तक हम इसे इसी तरह से मिक्स करते हुए भूनते रहेंगे और थोड़ी ही देर में दो से तीन मिनट में ही ये अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए घी की वजह से ये एकदम सॉफ्ट और चिकना होने लगा है। ये देखिए पैन छोड़ने लगा है और डो के फॉर्म में चेंज हो गया है। तो अभी हम इसे इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे।
तो अच्छे से ये डो जैसा बन गया है। तो अब हम इसे अलग प्लेट में निकाल लेंगे जिससे कि ये ठंडा हो जाए। तो यहाँ पे हमने सूजी को अच्छे से दूध में सोख करके मिक्स करते हुए भून लिया है और अब ये बिल्कुल अच्छे से पैन छोड़ रहा है, गाढ़ा हो गया है, डो जैसा बन गया है। तो इसे अलग प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। बहुत ज़्यादा हमें इसे ठंडा नहीं करना है। तो अब हम इसे अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो हम इसे अच्छे से मसलते हुए हाथ से ऐसे मिक्स करते हुए सॉफ्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे अब ये इतना ठंडा है कि इसे हाथ से छू सकते हैं। घी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने शुरू में ही इसमें घी ऐड कर लिया है। अब हम इसको इसी तरह से मिक्स करते हुए सॉफ्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल अच्छे से जैसा रोटी का डो होता है वैसा बन गया है ये। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टेबल स्पून इलायची पाउडर और चुटकी भर मैंने इसमें सोडा ऐड किया है। सोडा बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बिल्कुल थोड़ा सा, बिल्कुल चुटकी भर यूज़ करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। अब हम नींबू के साइज़ के आकार का डो लेंगे इसमें से और अब हम इसे गोल करेंगे। बिल्कुल चिकना गोल करना है, दरारें कहीं भी नहीं रहनी चाहिए। अच्छे से गोल करके इसे चपटा कर लिया है। गोल या फिर चपटा आप किसी भी शेप का बना सकते हैं। तो दरारें बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए। अच्छे से दबाते हुए इसे चिकना करते हुए गोल करेंगे। और यहाँ पे ये देखिए सारे मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है। ये तेल हल्का गरम चाहिए और जब ये तेल हल्का गरम हो उसी समय एक एक करके ये सारे डालेंगे। तो ये जो सूजी के पेड़े बनाए हैं हमने, एक बार में बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे, इतना ही डालेंगे जितना कढ़ाई में एडजस्ट हो सके। पूरा नहीं भरेंगे, नहीं तो तेल का टेम्परेचर एकदम से ठंडा हो जाएगा। हल्के गरम तेल में ही जब ये एक तरफ से सिक जाएगा तो इसे पलट लेंगे और अलट पलट के हम इसी तरह से हम इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसी फ्लेम पर हम इसे बीच-बीच में अलटते पलटते रहेंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाए। तो बहुत ही सॉफ्ट है, बिल्कुल सावधानी से इसे आराम से पलटेंगे। तो ये देखिए हल्का हल्का कलर चेंज होने लग रहा है। अब हम इसे तेल में से निकाल लेंगे। ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं।
और गैस का फ्लेम इस समय बंद कर देते हैं। तेल हल्का ठंडा होने लगा है तो एक बैच निकाल लेते हैं और दूसरा बैच भी हम इसी समय डालेंगे। थोड़ी देर के बाद गैस का फ्लेम ऑन कर लेंगे और इसके बाद हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर सिकने देंगे। अब जो पहला बैच हमने बना के निकाला है उसे चाशनी में डालेंगे। चाशनी ठंडी हो गई थी तो मैंने यहाँ पे हल्का सा चाशनी को गर्म कर लिया है। गर्म चाशनी में ये बहुत ही जल्दी अंदर तक अच्छे से सोख हो जाएगा। तो जब तक ये सोख हो रहा है, दूसरा बैच भी यहाँ पे बनके तैयार हो गया है। इसे भी निकाल लेते हैं और तुरंत ही चाशनी में डालेंगे। बहुत ही आसान है इसे बनाना और गरम-गरम चाशनी में बहुत ही जल्दी ये सोख हो जाएगा। आधे से पौन घंटे में ही ये चाशनी से भर जाएगी, इसीलिए इसे रस भरी कहते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, एकदम सॉफ्ट हो चुका है ये, चाशनी से भरी हुई है ये और कलर पहले से ज़्यादा लाइट हो गया है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है ये। तो मैं आपको इसे निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, देख के ही मुंह में पानी आ रहा है। एक एक करके अब हम इसे चाशनी में से निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ तीन चीज़ों से मिलकर बनी है। जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो इस मिठाई को बनाइए, घर में सबको खिलाइए, सबको ज़रूर पसंद आएगी। अब मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, बहुत ही हल्का सा दबाने पर ही ये कट गया है और चाशनी से ये देखिए भरा हुआ है, मुंह में जाते ही घुल जाने वाली रेसिपी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।